लता जी ने तो बहुत सारे संगीतकारों के साथ काम किया, बहुत सारे संगीतकारों के निर्देशन में। उनके पसंदीदा संगीत निर्देशक कौन से थे या इस पे कुछ बात हुई?
अ, मुझे लगता है कि वो एक बिल्कुल परफेक्शनिस्ट की तरह वो बात करती हैं और अपने शुरू में मास्टर गुलाम हैदर से लेके, जिन्होंने उनसे बहुत, जिन्होंने उनके कैरियर का आगाज़ किया और वो मशहूर हुई खेमचंद प्रकाश के साथ, बाद तक ए आर रहमान तक उन्होंने हर संगीतकार की विशेषता पे बात की है और किसी को, अ, नंबर देने के मार्क्स में ज़्यादा बड़ा कम नहीं किया है। लेकिन ये ज़रूर है कि बातचीत के क्रम में ये बात समझ में आती है कि उन्हें शंकर जयकिशन, एस डी बर्मन और सलिल चौधरी, अनिल विश्वास, नौशाद साहब, madan mohan, इन सब के संगीत, अ, से बहुत वो रही है, उन तल्लीनता रही है। एक प्रश्न के जवाब में जब मैंने उनसे पूछा कि आपके लिए कौन सा ऐसा संगीतकार था जिसने कभी आपका दामन नहीं छोड़ा और आपको हमेशा अपनी फिल्मों में वरीयता दी, तो उन्होंने कहा कि ऐसे में सिर्फ madan mohan याद आते हैं जिनके लिए lata mangeshkar का विकल्प भी lata mangeshkar ही थी।
आपने कभी उनसे पूछा कि लता जी ने शादी क्यों नहीं की?
जी, मैंने पूछा है और उन्होंने उसी तरह से, मैंने डरते हुए सवाल किया कि मैं जैसे सबने पूछा है मैं ये सवाल कर रहा हूँ, तो उन्होंने वैसे ही जवाब दिया कि तीन चीज़ें दुनिया में आदमी लिखा के आता है, उसका जन्म कहाँ होगा, उसकी शादी कब और कैसे होगी और उसका, उसकी मृत्यु कैसे होगी, ये कोई तय नहीं करता है। मुझे समय नहीं मिला और फुर्सत नहीं थी, और बाद में इतना और जोड़ा कि एक सार्थक जीवन जीने के लिए ज़रूरी नहीं कि आदमी विवाह ही करे, एक सार्थकता दूसरे ढंग से भी बिना वि-, गैर विवाहित रहते हुए भी पाई जा सकती।
यही बात मेरे दादाजी भी कहते थे कि जन्म, मरण और परण ये विधि के हाथ में है और ये सबकी किस्मत में अलग-अलग ढंग से लिखा हुआ है।
जी। जी।
लेकिन इसी में मैं आगे ये जानना चाहता हूँ और ये तमाम लोग भी ये जानना चाहते हैं, जब लता जी की किताब पर बात हो रही है और उनके जीवन पर, उनके पसंदीदा राग कौन-कौन से रहे हैं? हालांकि उन्होंने संगीत निर्देशकों के निर्देशन में गाया, लेकिन उनके दिल में कौन-कौन से राग बसते हैं ये जानना चाहेंगे।
मुझे लगता है कि हिंडोल, जय जयवंती, पूरिया धनाश्री, इन रागों की उन्होंने बहुत चर्चा की है, क्योंकि वो शुरू में पिता से सीखा है और फिर बाद में अपने गुरुओं अमान अली खां देवास वाले, अ, अमान अली खां भेंडी बाज़ार और, अ, अमानत खां साहब देवास वाले से सीखा। लेकिन, अ, फिल्मों के संदर्भ में उन्हें सर्वाधिक पहाड़ी पसंद है और, अ, उसके बाद बहुत सारे राग रागनियाँ उनको भाती हैं और शुद्ध कल्याण, मालकौंस ऐसे रागों को वो उन्होंने बहुत, अ, अंदर से, बहुत भीतर से पसंद किया। ज़्यादातर गीत फिल्मों के भैरवी में बनते हैं, तो लता जी कहती हैं कि भैरवी बहुत सुंदर है, भैरवी राग अच्छा लगता है, लेकिन भैरवी गाते हुए वो बोर हो जाती थी।
हम्म।
कहती थी कि हर दिन कोई ना कोई गाना, एक ना एक गीत भैरवी में मिलता था और शंकर जयकिशन अधिकतर गीत भैरवी में बनाते थे। तो कहती थी कि कभी-कभी भैरवी गाना रूटीन कुछ गाने जैसा लगता था, लेकिन वो भी उतनी ही सुंदर ढंग से गाया गया है। भूपाली राग उन्हें बहुत पसंद है और उसका वो म-, जो बंदिश है ज्योति कलश छलके भाभी की चूड़ियाँ की, वो तो बहुत ही लोकप्रिय हुआ।
और मराठी घरों में सुबह जब भोर की सड़ा करते हैं, जब आंगन सजाते हैं और तुलसी में जल देते हैं बिरवे में, तो उस समय उसकी एक परंपरा है, तो उस परंपरा से भी जुड़ी हैं। मुझे लगता है जो उनके अंदर का जो स्त्री मन है और जो उसकी अपनी एक पूरी एक संस्कार और निर्मिति है अपने जीवन की, मराठी भाव गीतों की, शास्त्रीय संगीत की, नाट्य संगीत की, उन सब से निकल के जो राग आते हैं वो लता जी के दिल के करीब है।